साथियों, आज धारत सही माइने में स्पीड और स्केल के रास्ते पर चल पड़ा है। एक बहुत बड़े वर्क की बेसिक जरुरतों को हमने पुरा कर लिया है। इसलिए वो एक लेवल उपर की सोचने लगा है, आगे की सोचने लगा है। यही भारत पर बरोसे का सबसे बड़ा कारण है। साथियों, कुछ दिन पहले भारत सरकार का जो बजेट आया है, उसमें भी आपको यही कमिट्मेंट साप साप दिखेगा। इंफ्रास्ट्रक्टर पर रेकोर्ड खर्श आज सरकार कर रही है। और हर वर्श इसको हम बढ़ा रहे हैं। इसलिए आज आपके लिए इंफ्रास्ट्रक्टर में इंवेस्ट्मेंट के नए मौके मन रहे हैं। आज आपके लिए हेल्थ, एजुकेशन, सोचल इंफ्रास्ट्रक्टर में इंवेस्ट्मेंट के भी अनेक आउसर है। ग्रीन ग्रोथ के जिस रास्ते पर भारत चल पड़ा है, उसमें तो मैं आपको विशेज रुप से आमंत्रित करता हूँ। इस वर्श के बजेट में 35,000 करोर रुपिये तो हमने सिर्फ एनर्जी ट्रांजिशन के लिए रखे हैं। ये दिखाता है कि हमारा इरादा क्या है। मिशन ग्रीन हाइड्रोजन हमारे इसी इरादे को बुलंद करता है। इस बजेट में इस से जुड़ा पूरा इको सिस्ट्रीम विक्सित करने के लिए अनेक कदम उठाए गए है। इलेक्ट्रीक मोबिलिटी की ट्रांस्परमेशन के लिए एक नई सप्लाई और वेल्यू चेन हम विक्सित कर रहे हैं। झाल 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 झाल